नमस्कार दोस्तों SBI Securities के साप्ताहिक पॉडकास्ट में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम बात करेंगे इस पूरे सप्ताह में ऐसे कौन-कौन से इवेंट थे जो मार्केट के फोकस में रहे हैं और अगले सप्ताह के लिए क्या स्थिति बन रही है। तो दोस्तों, ये सप्ताह काफ़ी फीका रहा। जहाँ तक फ्रंटलाइन इंडेक्स की बात है तो दोनों ही इंडाइसेस निफ्टी और सेंसेक्स करीब 0.2 परसेंट जो है पॉजिटिव बंद हुए हैं, तो लगभग फ्लैट ही बंद हुआ है। हालाँकि मिड एंड स्मॉल कैप में काफ़ी कुछ एक्शन देखने को मिला है, लेकिन वहाँ भी हमने एक मिक्स क्लोजिंग देखी है, जहाँ पे मिड कैप इंडेक्स करीब दो परसेंट ऊपर बंद हुआ, वहीं पर स्मॉल कैप इंडेक्स करीब एक दहाई परसेंट जो है नीचे बंद हुआ है। बात करते हैं कि इस सप्ताह कैसे कौन-कौन से इवेंट थे जो पूरे सप्ताह में छाए रहे। तो एक छोटा सप्ताह होने के बावजूद भी जो ग्लोबल क्यूज़ हमें देखने को मिला वो काफ़ी कुछ इस सप्ताह में अपनी छाप छोड़ने में कामयाब रहा। तो जो सबसे बड़ा इवेंट था वो था एफ ओ एम सी का मीटिंग आउटकम, जो कि बुधवार के दिन आया और हमारे बाज़ार और विश्व के बाज़ारों पर व्यापक असर जो है गुरुवार के दिन देखने को मिला है, जहाँ पे यूएस फेड ने अपने ब्याज दर में कोई बदलाव नहीं की है और उन्होंने इंटरेस्ट रेट को 5.25 से 5.5 के 5.5 परसेंट पे जो है वो बरकरार रखा हुआ है। यूएस फेड ये कह रहा है कि इन्फ्लेशन जो है हालांकि नीचे आ रहा है, लेकिन जिस ट्रेजेक्ट्री में उसे जाना चाहिए था वैसा नहीं हो रहा है, इसीलिए रेट कट के रेट कट को लेकर के भी को अभी वो कोई जल्दबाजी में नहीं है। और जिस तरह का लेबर मार्केट है, जिस तरह के नए जॉब क्रिएशंस हैं, ये बता रहे हैं कि शायद जो ब्याज दर हैं यूएस में वो अभी लॉन्गर टर्म में, यानी कि जो current level of interest rate है वो शायद थोड़ा और समय के लिए बरकरार रह सकता है। ब्याज दरों में इतनी जल्दी हम कटौती शायद न देखें। अम, बात करते हैं सेक्टोरल परफॉर्मेंसेस की, तो यहाँ पे B S C power, B S C P S U index, auto, Bankex, metal, oil and gas, B S C health care, ये सारे ही इंडाइसेस क्रमशः जो है हायर से लोअर जोन में बंद हुए हैं। तो अगर मैं सिंपल में बात करूँ तो B S C health care करीब 0.4 परसेंट ऊपर बंद हुआ है, B S C oil and gas 0.7 percent, जबकि बी एस सी मेटल और बी एस सी पावर में लगभग डेढ़ परसेंट से साढ़े तीन परसेंट के आसपास की बढ़त हमने सप्ताह में देखी है। जबकि जबकि जो गिरने वाले इंडेक्स रहे थे वो है आईटी, जहाँ पे करीब डेढ़ परसेंट गिरावट हम देखी सप्ताह में, जबकि रियलिटी और कैपिटल गुड्स में लगभग 0.8 परसेंट की गिरावट हमने पूरे सप्ताह में देखी है। बात करते हैं टॉप परफॉर्मेंसेस की, तो यहाँ पे जो निफ्टी में टॉप गेनर्स रहे हैं वो है Mahindra and Mahindra, Power Grid, Grasim, Coal India, SBI, जहाँ पे बढ़त करीब चार परसेंट से सवा सात परसेंट के बीच में रही। जबकि गिरने वाले जो शेयर्स थे निफ्टी में वो हैं H C L technology, Apollo hospital, Kotak Mahindra bank, H D F C life, Bharti Airtel. इन सारे ही कंपनियों में पौने चार परसेंट से साढ़े आठ परसेंट के बीच गिरावट हमने सप्ताह में देखी है।
आइए बात कर लेते हैं कुछ ऐसे मॉनिटरेबल्स की जो मार्केट क्लोजली ट्रैक करता है। तो इस सप्ताह में एफआईआई ने करीब एक हज़ार छः सौ छियानवे करोड़ रुपए की सेलिंग की है, जबकि डीआईआई ने करीब तीन हज़ार चार सौ चौहत्तर करोड़ रुपए की बाइंग की है। ये डेटा हमने सेकेंड मई यानी दो मई तक का कैप्चर किया हुआ है। रुपी इस सप्ताह में काफ़ी कुछ का एकदम फ्लैट रहा है, लगभग 83.4 के आसपास बना हुआ है, जबकि क्रूड के दाम में लगभग चार परसेंट गिरावट इस सप्ताह में हमने देखी। ये तब हुआ जब यूएस का जो है ब्याज दर का डिक्लेरेशन हुआ, जहाँ पे जो ये था कि ब्याज दर में इतनी जल्दी कटौती नहीं होगी, उसका एक असर जो है पड़ा ब्रेंट क्रूड पे और ये चार परसेंट सप्ताह में जो है वो नीचे गिरा। बात करते हैं कुछ इकोनॉमिक डेवलपमेंट की जो भारत और बाकी कंट्रीज़ में जो है वो आ, आ, पाए गए। तो बात करते हैं इंडिया स्पेसिफिक कुछ इकोनॉमिक डेवलपमेंट की। तो यहाँ पे जो भारत का पीएमआई इंडेक्स है, मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई, वो करीब 58.8 के आसपास बना हुआ है। हालांकि ये 16 साल के हाई से जो है थोड़ा सा नीचे है, जो कि मार्च महीने में रिकॉर्ड किया गया था, लेकिन अभी भी ये नंबर काफ़ी बढ़िया है। इसका मतलब ये हुआ कि जो बिज़नेस का ऑप्टिमिज्म है भारत में वो काफ़ी स्ट्रांग लग रहा है। कंपनियों के पास ऑर्डर बुक हैं, कंपनी अपने बिजनेस को एक्सपांड कर रही हैं और एक इंडिकेशन है कि जो भारत का इकोनॉमिक ग्रोथ आउटलुक काफ़ी अच्छा है। दूसरा हमारा जो एट कोर सेक्टर आउटपुट है वो भी डिक्लेयर हुआ आ, मार्च महीने का, और कोर सेक्टर का आउटपुट जो है करीब 5.2 यानी सवा पाँच परसेंट के आसपास दर्ज किया गया। जो सबसे बड़े कंट्रीब्यूटर थे इस अच्छे एट कोर सेक्टर के लिए वो हैं सीमेंट का प्रोडक्शन जो कि करीब ग्यारह परसेंट बढ़ा है, कोल का प्रोडक्शन लगभग साढ़े आठ परसेंट, इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन लगभग आठ परसेंट और फर्टिलाइज़र, पेट्रोलियम इन सभी में लगभग सवा परसेंट से जीरो पॉइंट थ्री परसेंट की बढ़त हमने इस डेटा में हमने देखी है। तो ये ये भी नंबर काफ़ी बढ़िया था जो डिक्लेयर हुआ इस सप्ताह में। ऊपर से दोस्तों हमने जैसे बताया कि यूएस का जो फेड मीटिंग आउटकम था वो लार्जली मार्केट के अनुमान के आसपास ही था, यहाँ पे ज़्यादा कोई सरप्राइज देखने को नहीं मिला और यूएस फेड ने अपने ब्याज दरों में कोई बदलाव नहीं किया है। हालांकि जो इन्होंने ये कहा कि ब्याज दरों में जल्दी कटौती नहीं होगी, तो ये जो आउटकम था वो ब्रॉडली मार्केट के अनुमान के आसपास ही था। आइए बात करते हैं ऐसी कौन कौन सी कंपनियां हैं जो इस सप्ताह में फोकस पर रहीं। तो ज़्यादातर कंपनियों ने अपने रिजल्ट डिक्लेयर किए हैं क्योंकि चौथे तिमाही का जो रिजल्ट है वो ऑनगोइंग चल रहा है। तो जैसे जैसे कंपनी के रिजल्ट आ रहे हैं वो कंपनियां रिएक्ट कर रही हैं अपने रिजल्ट पे। तो डाबर ने अपने नंबर डिक्लेयर किए हैं, यहाँ पे सेल्स में ग्रोथ करीब पाँच परसेंट, प्रॉफिट में बढ़त करीब साढ़े सोलह परसेंट का देखा गया, ग्रॉस मार्जिन में भी इम्प्रूवमेंट है। कंपनी ये कह रही है कि रूरल मार्केट में थोड़ा सा इंप्रूवमेंट देखने को मिल रहा है, तो ये नंबर ठीक हैं। वेदांत फैशन ने अपने नंबर डिक्लेयर किए हैं, यहाँ पे सेल्स में बढ़त करीब छः परसेंट के है और लगभग साढ़े छः परसेंट के आसपास की बढ़त जो है प्रॉफिट में भी है, मार्जिन में एक्सपांशन है, तो ओवरऑल नंबर ये ठीक है। ग्रीन पैनल ने अपने नंबर डिक्लेयर किए हैं और नंबर जो है काफ़ी ख़राब थे।
लगभग सारे सेगमेंट में, चाहे वो एबिटा हो, सेल्स हो, प्रॉफिट हो, सभी में डिक्लाइन देखने को मिला। मार्जिन में कॉन्ट्रैक्शन है। कंपनी ये कह रही है कि एक्सपोर्ट मार्केट उतना अच्छा नहीं कर रहा है और डोमेस्टिक में बहुत कंपटीशन है, इसलिए प्राइसेस को कम करने पड़े हैं। तो ये वीक नंबर है ग्रीन पैनल इंडस्ट्रीज़ का। हैवेल्स ने अपने नंबर पब्लिश किए और नंबर काफ़ी बढ़िया थे। उनके सेल्स में बारह परसेंट और प्रॉफिट में लगभग पच्चीस परसेंट की बढ़त देखी गई। एबिटा मार्जिन में भी इम्प्रूवमेंट है। कंपनी ये कह रही है कि आगे भी वो इंडस्ट्री एवरेज ग्रोथ जो है वो करते रहेंगे। उसके अलावा कंपनी जो है किचन अप्लाइंसेज में इंटर कर रही है, तो ये अच्छा पॉजिटिव साइन है हैवेल्स के लॉन्ग टर्म में। सोना बी एल डब्ल्यू ने अपने नंबर डिक्लेयर किए हैं और नंबर भी यहाँ बढ़िया है, जहाँ पे सेल्स में बढ़त करीब उन्नीस परसेंट की रही है, वहीं प्रॉफिट करीब तेईस परसेंट बढ़ा है, मार्जिन में भी एक्सपांशन है। अजंता फार्मा ने भी अपने नंबर डिक्लेयर किए हैं और नंबर काफ़ी अच्छे थे। रेवेन्यू में बढ़त करीब बीस परसेंट की देखी गई, जबकि प्रॉफिट करीब छाछठ परसेंट बढ़ा है इस इस क्वार्टर में। एबिटा मार्जिन में भी इम्प्रूवमेंट है, तो ये नंबर भी काफ़ी बढ़िया है। एम्बुजा सीमेंट ने भी अपने नंबर पब्लिश किए हैं और यहाँ भी नंबर काफ़ी अच्छा है। सेल्स में बढ़त करीब बारह परसेंट की है, जबकि प्रॉफिट करीब सौ परसेंट बढ़ा है। तो वॉल्यूम में भी अच्छा खासा इंप्रूवमेंट देखने को मिला सप्ताह में, तो ये नंबर काफ़ी अच्छा था एम्बुजा सीमेंट का। अदानी विल्मर ने भी अपने नंबर डिक्लेयर किए हैं, हालांकि उनके सेल्स में गिरावट करीब साढ़े चार परसेंट की देखी गई, लेकिन उनके एबिटा और प्रॉफिट में अच्छा खासा उछाल देखने को मिला है। ग्रॉस और एबिटा मार्जिन में भी इंप्रूवमेंट है, तो ये नंबर भी काफ़ी बढ़िया थे अदानी विल्मर के। बात करते हैं कुछ ऐसी कंपनियां जिन्होंने अपने सेल्स वॉल्यूम डिक्लेयर किए हैं। जैसे हम आप सब जानते हैं कि जब महीना ख़त्म होता है तो ऑटो कंपनियां अपने रिजल्ट डिक्लेयर कर, ऑटो कंपनियां अपने सेल्स नंबर डिक्लेयर करती है। तो मारुति ने अपने अप्रैल महीने का जो है सेल्स डिक्लेयर किया और यहाँ पे कंपनी का जो अप्रैल का महीने, जो अप्रैल महीने का सेल्स है वहाँ पे लगभग सत्तर परसेंट की बढ़त देखी गई, तो ये नंबर काफ़ी अच्छा है। टाटा मोटर ने भी करीब सवा ग्यारह परसेंट बढ़त देखी अपने टोटल सेल्स के अंदर। उनका जो कमर्शियल व्हीकल सेगमेंट है, पैसेंजर व्हीकल सेगमेंट है, वहाँ भी अच्छी खासी बढ़त देखने को मिली है। हीरो मोटर ने अपने नंबर जो उनका सेल्स डेटा था जो है अप्रैल महीने का काफ़ी अच्छा डिक्लेयर किया हुआ है। यहाँ पे मंथली सेल्स जो है अप्रैल महीने में लगभग पैंतीस परसेंट की बढ़त जो है कंपनी ने दर्ज की है। उनका एक्सपोर्ट और डोमेस्टिक वॉल्यूम दोनों ही काफ़ी अच्छा था। मैक्स स्टेट ने कहा है कि गुड़गांव में एक वो प्रोजेक्ट बनाएंगे रियल एस्टेट के और करीब नौ हज़ार करोड़ रुपए वहाँ का पोटेंशियल सेल वैल्यू होगा। Mazagon ship builders, Mazagon dock ship builders को इंटरनेशनल मार्केट से करीब बयालीस मिलियन डॉलर का ऑर्डर मिला है और ये करीब 320 से 330 करोड़ रुपए का कॉन्ट्रैक्ट था, तो ये लॉन्ग टर्म में उनके लिए पॉजिटिव है। आर को करीब चार सौ उनतालीस करोड़ रुपए का ऑर्डर मिला है। तो ये भी उनके लिए जो है पॉजिटिव है लॉन्ग टर्म में। और राइट्स को करीब 111 मिलियन डॉलर का जो है बांग्लादेश रेलवे से ऑर्डर मिला हुआ है। तो ये कुछ कंपनियाँ थी जो दोस्तों इस सप्ताह में फोकस में रही। आइए बात करते हैं कि ऐसे कि ऐसे कौन से ऐसे ऐसे कौन से स्टॉक है जिनमें हमने हमारा रिकमेंडेशन दिया हुआ है। तो हमने दो स्टॉक पे कॉल दिया इस सप्ताह में, एक पिक ऑफ द वीक में, एक पिक ऑफ द डे में। तो बात करते हैं पहले पिक ऑफ द डे के लिए। तो यहाँ पे जो हमारा कॉल था वो था इलेक्ट्रॉनिक मार्ट इंडिया का, जिसमें 218 पे हमने रिकमेंड किया है और 240 का टारगेट प्राइस है। तो इलेक्ट्रॉनिक जो mart E M S यानी इलेक्ट्रॉनिक मार्ट इंडिया जो है दोस्तों, ये एक लार्जेस्ट जो है इलेक्ट्रॉनिक गुड्स रिटेलर है साउथ इंडिया में, जो कि आंध्रा तेलंगाना में अच्छा खासा प्रेजेंस है। और कंपनी जो है अपने प्रोडक्ट को एक्सपांड कर रही है। वो लार्ज अप्लाइंसेस, मोबाइल है या फिर आईटी के जो प्रोडक्ट्स हैं वहाँ पे जा रही है। कंपनी ने नए स्टोर्स ओपन किए नौ महीने 2024 यानी कि जो दिसंबर तक का जो रिजल्ट था वहाँ पे कंपनी ने करीब 21 स्टोर ओपन किए थे। कंपनी तेलंगाना आंध्रा के अलावा जो है वो बाकी स्टेट में भी जैसे एनसीआर रीजन में भी एक्सपांड कर रही है। तो ओवरऑल ये लॉन्ग टर्म में जो है पॉजिटिव है, मुझे लगता है कंपनी अच्छा परफॉर्म करेगी। दूसरा स्टॉक जो हमने रिकमेंड किया वो था अंबर एंटरप्राइज, तीन हज़ार आठ सौ तिरानवे रुपये का हमारा रिकमेंडेशन था और टारगेट है चार हज़ार चार सौ अस्सी रुपये का। तो अंबर जो दोस्तों एक लार्जेस्ट इंटीग्रेटेड मार्केट लीडर है रूम एयर कंडीशन में। ये कंपनी जो है बड़ी बड़ी कंपनियों के लिए जो है एसी बनाती है और एक अच्छा खासा मार्केट शेयर है कंपनी का जो है इंडस्ट्री में करीब उनतीस परसेंट का मार्केट शेयर है। और जिस तरह का हीट वेव चल रहा है पूरे देश में, उससे एसी की डिमांड काफ़ी बड़ी है, तो इसमें कंपनी का फ़ायदा हो रहा है। अंबर जो है प्रिंटेड सर्किट बोर्ड भी इंटर कर रही है, यानी कि जो जो प्रिंटेड सर्किट बोर्ड होते हैं, ये जो इलेक्ट्रॉनिक जो चिप होता है, वो भी कंपनी वहाँ पे इंटर कर रही है जो कि एसी में इस्तेमाल होता है। तो ये एक एडेड एडवांटेज है कंपनी के लॉन्ग टर्म में। उसके अलावा दोस्तों कंपनी जो है रेलवे के लिए भी एसी सप्लाई करती है, रेलवे है, मेट्रो कोचेज़ हैं। रिसेंटली कंपनी ने जो है टीटागढ़ रेल के साथ में एक टाई अप किया हुआ है और यहाँ पे आगे चल कर के जितने भी पैसेंजर कोचेज़ का ऑर्डर मिलेंगे टीटागढ़ रेल को, वो वहाँ पे अपने एसी के जो प्रोडक्ट है वो सप्लाई करेंगे। तो एक विन विन रहेगा अंबर और टीटागढ़ रेल के लॉन्ग टर्म में। तो हमें लगता है कि अंबर जो है मीडियम टू लॉन्ग टर्म में अच्छा परफॉर्म करेगी दोस्तों। अगले सप्ताह की बात करें तो अगले सप्ताह में जो रिज़ल्ट चल रहा है वो फोकस में रहेगा। कई ऐसी कंपनियों के जो है वो रिज़ल्ट डिक्लेयर होंगे, तो जैसे जैसे वो रिज़ल्ट आएंगे मार्केट उनको रिएक्ट करेगा। कुछ चुनिंदा जो कंपनियां जो अपने रिज़ल्ट डिक्लेयर करेंगी वो है कोटक बैंक, जो चार मई को रिज़ल्ट आने वाला है। उसके अलावा अवेन्यू सुपर मार्केट है, गोदरेज कंज्यूमर प्रोडक्ट है, CG industrial solution CG power है, इंडसइंड बैंक है, पिडिलाइट इंडस्ट्रीज़ है, डॉक्टर रेड्डी है, एसआरएफ है, कुछ ऑयल जो रिफाइनिंग कंपनी जैसे H P C L B P C L इनके भी रिजल्ट्स आएँगे। तो जैसे जैसे रिज़ल्ट आएँगे, क्योंकि ये कुछ कुछ कंपनियाँ जो इंडेक्स हैवी वेट भी हैं तो ऑब्वियसली जैसे जैसे रिज़ल्ट आएँगे इसका मार्केट पे एक व्यापक असर व्यापक असर पड़ेगा। तो रिज़ल्ट जो है एक फोकस एरिया जो है नेक्स्ट वीक में भी जो है रहने वाला है। उसके अलावा भारत का जो सर्विस पीएमआई डेटा है वो भी जो है वो डिक्लेयर होगा। तो हमें लगता है कि जो इन्वेस्टर हैं उनको एडवाइस यही होगी कि आप क्वालिटी स्टॉक में ही आप ख़रीदें। जो माइक्रो कैप कंपनियाँ हैं जिनमें अच्छा वैल्यूएशन आपको नहीं दिख रहा है, ज़्यादा हाई प्राइस पे चल रहे हैं और उनका फंडामेंटल उतना अच्छा नहीं है, ऐसी कंपनीज़ को अवॉइड करना चाहिए। आ, पूरा रिपोर्ट पढ़ने के दोस्तों आप हमारे वेबसाइट पर जा सकते हैं और वहाँ हमने काफ़ी कुछ डाटा कवर किया, जैसे कंपनीज़ का कॉर्पोरेट एक्शन है, यानी ये वो कंपनी जो डिविडेंड देने वाली हैं, बोनस देने वाली हैं, जिनका स्टॉक स्प्लिट होने वाला है, ये सारे डेटा हमने हमारे रिपोर्ट में कैप्चर किया हुआ। आप हमारे वेबसाइट पर जा करके डाउनलोड करके उसको पढ़ सकते हैं। तो दोस्तों ये था हमारा इस इस सप्ताह का वीकली रैप पॉडकास्ट। हमें सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और अगले सप्ताह की ढेर सारी शुभकामनाएं। Thank you.
Investment in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing.